सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको अपराजिता प्लांट को केयर करने का, इन पे ज़्यादा फ्लावर कैसे लें और इनको फर्टिलाइज़र कैसे दें, इनको hard prune कैसे करें, इस सारे टॉपिक को इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर से देखिएगा। तो ये जो मेरे अपराजिता के प्लांट आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं और देखिए इनका शेप भी देखिए कितना प्यारा है। तो 12 इंच के पॉट में आप अगर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो बहुत ही आसान सा मैं प्रोसेस बताऊँगा। तो देखिए ये जो प्लांट है मेरा लगभग दो साल पुराना है और देखिए इसमें फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है। तो ये एक बेल वाला प्लांट है, लेकिन मैंने इसको ऐसा शेप दिया है कि ये एक ट्री का लुक दे रहा है। अपराजिता एक मेडिसिनल प्लांट होता है, इनके फ्लावर से लेके रूट्स तक के सारी चीज़ों का यूज़ होता है। तो फ्लावर की अगर आप टी पीते हैं तो डायबिटिक मरीजों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। इसी तरह से ये इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है, ब्लड शुगर लेवल को भी मेंटेन करता है। इनके फूलों से ब्लू टी बनाई जाती है और इनके जो फ्लावर हैं वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली बिकते हैं। सिर्फ 30 ग्राम की कीमत तीन सौ रुपये के आसपास होती है और ये इसीलिए बहुत ज़्यादा उपयोगी प्लांट है। तो इसको घर में नहीं लगाया है तो ज़रूर से लगाइएगा। अपराजिता की लगभग पाँच से छः वैरायटियाँ होती हैं, जिनमें से कुछ आप सामने देख रहे हैं और इनके सीड्स कहाँ से बाई करें इस टॉपिक का वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे दे रखा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप ज़रूर से देख लीजिएगा अगर आप डिफरेंट डिफरेंट कलर के अपराजिता लगाना चाह रहे हैं। तो देखिए मेरा जो प्लांट है उस पर भर भर के फ्लावर आते हैं। इसका रीज़न यही है कि इसको सही तरीके से केयर किया जाए तो आपका प्लांट है अच्छे से ग्रो करेगा। तो कई लोगों की बहुत दिन से प्रॉब्लम आ रही थी, क्वेरी आ रही थी कि मेरे अपराजिता पे अब फ्लावरिंग आना बंद हो गई है, क्यों नहीं ये फ्लावरिंग कर रहा है। तो चलिए आज हम इसी से रिलेटेड आपको सॉल्यूशन बताने वाले हैं, पूरा प्रैक्टिकली आपको ग्रो करके दिखाएंगे। तो ये देखिए, ये मेरा एक ऐसा अपराजिता का प्लांट है जो कि फ्लावरिंग करना बंद कर दिया है, बिल्कुल बुशी हो गया है, इनकी पत्तियां पीली पड़ रही हैं, झड़ रही हैं। तो जब ऐसा आपको प्लांट दिखाई देने लगे तो समझ जाइए कि इसको hard प्रूनिंग की ज़रूरत है और साथ ही साथ इसको न्यूट्रिशन की भी ज़रूरत है। तो चलिए अब हम इस प्लांट को hard prune करते हैं। hard prune करने के बाद हमें नई ग्रोथ मिलेगी और जिससे हमारा प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। तो hard prune करने के लिए आपको नीचे की लगभग आठ दस इंच की ब्रांच छोड़ के सारी ब्रांचेस कट करके हटा देना है। hard prune करने से ये बेल वाला प्लांट ट्री का शेप भी ले लेता है, इसलिए hard प्रूनिंग बहुत ही बेस्ट होती है अपराजिता प्लांट के लिए। तो चलिए अब हम इसके मिट्टी को गुड़ाई करते हैं। मिट्टी में गुड़ाई करने के बाद हम इसमें कुछ फर्टिलाइज़र देंगे जिससे हमारा जो प्लांट है अच्छे से न्यूट्रिशन ले लेगा और अच्छे से ग्रोथ करेगा, फ्लावरिंग करेगा। तो हमने पॉट में अच्छे से लगभग दो से तीन इंच गहराई तक गुड़ाई कर ली है। कुछ इसी तरह आपको गुड़ाई करनी है। और देखिए जो इनकी एक्स्ट्रा रूट्स हैं साइड्स की, उनको आपको कट करके हटाना भी है। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा रूट्स हैं इनको मैं ट्रिम कर रहा हूँ ताकि इनकी ग्रोथ अच्छे से हो। तो कुछ इस तरह से आपको एक्स्ट्रा रूट्स कट करनी है, इनकी मेन ब्रांच को नहीं कट करना है या मेन रूट्स को आपको ध्यान रखना है इस बात को। तो इसी तरह से बारी बारी से आपको थोड़ी थोड़ी जगह पे आपको गुड़ाई करते रहना है और एक्स्ट्रा जो साइड्स की रूट्स हैं उनको कट करके ट्रिम करके हटाना है, ताकि हमारे प्लांट को नई रूट्स ग्रो करने में मदद मिलेगी और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा स्पेस मिलेगा, ताकि हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो करके ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। तो इस तरह से आपको ट्रिम करना है और साथ ही साथ इनकी जो मिट्टी में जितनी भी रूट्स हैं उनको छान करके धीरे धीरे करके आपको निकालना है। अब हम लेंगे दो साल पुरानी डिकम्पोज्ड गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट और इसको आपको मिट्टी में जहाँ जहाँ आपने गुड़ाई की है थोड़ी सी गहराई में, वहाँ पे आपको इस तरह से भर देना है। फिर उसके बाद मिट्टी से ढक देना है। इसी तरह से हम सारी तरफ चारों ओर प्लांट के इसी तरह करेंगे। हमारा जो प्लांट है सीड से ग्रो किया था तो साइड में ग्रो हुआ था, तो इसीलिए वो साइड में है, तो हम बीच में ये काम कर रहे हैं। तो फिर उसी तरह से हम ढेर सारी जो खाद है गोबर की डाल देंगे, लगभग आठ दस मुट्ठी आपके पास है तो अच्छे से बिल्कुल डाल दीजिए इस प्लांट को, ताकि अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन मिले और हमारा जो प्लांट है बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देगा। तो चलिए इसमें जब हम Fertilize दे देंगे उसके बाद हमें अच्छे से पानी दे देना है। पानी देने के बाद अब हम इस पॉट को डायरेक्ट सनलाइट वाली जगह पे रखेंगे ताकि ये अच्छे से ग्रो कर सके। प्लांट को hard prune करने के लगभग 10 दिन बाद ही आप देख सकते हैं प्लांट पे ढेर सारी नई नई ब्रांचेस ग्रो होना शुरू हो गई हैं। तो बहुत ही हेल्दी तरीके से हमारा प्लांट ग्रो हो रहा है। जैसा कि मैंने बताया इसको hard prune करिए तो बहुत ही अच्छे से ये बुशी होगा और ग्रोथ करेगा। आपको ध्यान रखना है कि इनको फुल सनलाइट वाली जगह पे रखिए जहाँ पे लगभग सात से आठ घंटे की डायरेक्टली सनलाइट आती हो इसके ऊपर, तभी आपका प्लांट अच्छे से ग्रो करेगा। जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनको सनलाइट ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत होती है। पानी आपको इसे तब देना है जब इसकी मिट्टी हल्की सी ड्राई दिखने लगे, तब पानी देने से आपका प्लांट अच्छे से ग्रो करेगा। अपराजिता प्लांट को hard prune किए आज पूरे 45 दिन हो चुके हैं और 45 दिन बाद आप देख सकते हैं हमारे प्लांट ने ग्रोथ करके अच्छे से फ्लावरिंग भी स्टार्ट कर दिया है। तो इस तरह से आप अपने अपराजिता के प्लांट पे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सकते हैं। और देखिए ये बेल वाला प्लांट है, बिल्कुल ट्री का लुक दे रहा है। और देखिए इस पे जहाँ जहाँ जिस ब्रांच पे आप देखेंगे ढेर सारी बर्ड्स और फ्लावर आपको दिखाई देगा। तो कोई भी प्लांट हो, अगर आपका परमानेंट प्लांट है उस पर फ्लावरिंग होना बंद हो गया है या पत्तियाँ ही पत्तियाँ दिख रही हैं, ग्रोथ नहीं हो रही है, तो सबसे पहले तो प्लांट की hard prune कर दीजिए और उसके बाद उसकी जो मिट्टी है उसमें गुड़ाई करके जो एक्स्ट्रा रूट्स है उसको भी ट्रिम करना है। और एक्स्ट्रा रूट में ट्रिम करना है जो साइड्स वाली रूट्स होती हैं मेन रूट्स को छोड़ करके। तो देखिए अदर भी मेरे पास जो अपराजिता हैं उनमें ढेर सारी ब्लूमिंग होती रहती है। मेरे पास कई सारी वैरायटियाँ हैं अपराजिता की। तो देखिए कितने अच्छे साइज़ के भी फ्लावर आते हैं और बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है। तो यही रीज़न है, अगर आपने इनको hard prune नहीं किया है या रिपोर्ट नहीं किया है या इसकी एक्स्ट्रा रूट को ट्रिम नहीं किया है तो आपके प्लांट पे फ्लावरिंग नहीं होती है। तो अगर फ्लावरिंग हमेशा पाना चाहते हैं तो आपको ये काम करने पड़ेंगे, तब आपको ढेर सारी फ्लावरिंग मिलेगी।
तो देखिए नाइट के टाइम में भी इनके फ्लावर कितने ज़्यादा चमक रहे हैं, क्योंकि ये वाइट रंग वाला अपराजिता है और मल्टी पेटल है। तो बहुत सारे लोगों की क्वेरी रहती है हम मल्टी पेटल के सारी वैरायटीज़ कहाँ से बाई करें, तो मैंने प्रोसेस बता रखा है। आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर से चेक करिएगा, आपको प्रोसेस मिल जाएगा इनके सीड्स कैसे बाई करें। तो सीड्स से लगाना बहुत ही आसान होता है। अगर आप इनके सीड्स जर्मिनेट करना चाह रहे हैं तो बारिश का मौसम सबसे बेस्ट होता है। अभी विंटर में इनके सीड्स अगर आप लगाएंगे तो इनके सीड्स जर्मिनेट होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इसीलिए अगर आप जर्मिनेशन अच्छा चाहते हैं तो मार्च के बाद या तो गर्मी में या तो बारिश में लगाइए। तो मेरे पास अपराजिता की बहुत सारी वैरायटियाँ हैं, लगभग पाँच वैरायटियाँ हैं जो कि मल्टी पेटल हैं। तो देखिए ये hard prune करने के बाद कितना ज़्यादा अच्छे से बुशी हो गया है, बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करने लगा है। तो लगभग आज पूरे साठ दिन हो चुके हैं और कितना अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहा है। और ये देखिए अदर जो कलर हैं वो भी बहुत अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं। तो ये सारा प्रोसेस मैं हर प्लांट के साथ करता हूँ, जिससे हमारे प्लांट पे बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग होती है। तो देखिए जितनी भी वैरायटियाँ हैं उनका अलग ही लुक होता है, अलग ही देखने में अच्छा लगता है। तो देखिए ये ब्लू कलर का है, डार्क ब्लू कलर का अपराजिता है। इसी तरह मेरे पास स्काई ब्लू कलर का भी अपराजिता है। ये देखिए multi petal sky blue colour का अपराजिता है। तो सारे ही मल्टी पेटल हैं। मुझे मल्टी पेटल प्लांट्स बहुत ही पसंद हैं जो कि मल्टी फ्लावरिंग करते हैं। तो ये सारे अलग अलग वैरायटी के अलग अलग प्लांट हैं, मैंने कुछ पॉट्स में लगा रखा है और सब बहुत ही अच्छी ग्रो करना है। सबको फुल्ली सनलाइट में रखता हूँ जिससे ये अच्छे से ग्रो करते हैं। अब बात करते हैं कई लोगों के प्लांट पे इंसेक्ट लग जाते हैं तो इनको इंसेक्ट से कैसे बचाया जाए। तो इंसेक्ट से बचाने के लिए आपको इन प्लांट पे या तो आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए लगभग हफ्ते में एक बार, नहीं तो इमिडाक्लोप्रिड एक दवा मैंने बताई थी आपको, वो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी इफ़ेक्टिव दवा होती है जिससे आपके प्लांट पे वाइट रंग के जो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं वो भी नहीं लगते हैं और बहुत अच्छे से ग्रो करता है। तो देखिए मेरे जितने भी प्लांट आपको देखने को मिलेंगे उसमें हर टाइम फ्लावरिंग ही फ्लावरिंग होती है। ये एक परमानेंट प्लांट होता है, तो परमानेंट प्लांट होने के साथ साथ अगर इस पर आप हमेशा फ्लावरिंग पाना चाहते हैं तो आपको hard prune करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आपका प्लांट जो है बिल्कुल ट्री का शेप ले लेगा और इसको बेल के रूप में आपको ग्रो करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब हम बात करते हैं अपराजिता को ऊपर से हमें कौन-कौन से फर्टिलाइज़र देना है। तो जो केमिकल फर्टिलाइज़र मैं यूज़ करता हूँ ऊपर से इनको देने के लिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग हो, जल्दी फ्लावरिंग हो, तो उसमें मैं डीएपी यानी डाई अमोनियम फॉस्फेट का यूज़ करता हूँ। इसके अलावा यूरिया और पोटास का यूज़ करता हूँ। आप एनपीके का भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपको अलग-अलग तरीके के फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है इस प्लांट के लिए। वैसे तो ये जो मैंने प्रोसेस आपको बताया ऑर्गेनिक तरीके से भी आप फ्लावरिंग ले सकते हैं, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा अच्छे से फ्लावर लेना चाह रहे हैं तो आप इन पे डीएपी का यूज़ कर सकते हैं। लगभग आपको 10 से 15 दिन पे एक बार 8-10 दाने डीएपी के और यूरिया के लेने हैं और स्टेम से दूरी पे प्लांट में देने हैं। अगर आपने अपराजिता के प्लांट को मेडिसिनल पर्पज़ से ग्रो कर रखा है और साथ ही साथ इनकी जो फ्लावर हैं उनका आप ब्लू टी बनाते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा, इनमें कोई भी पेस्टिसाइड या कोई भी ऐसा केमिकल फर्टिलाइज़र ना यूज़ करिए जो कि आपके सेहत के लिए हार्मफुल हो। ये अपराजिता के प्लांट परमानेंट ब्लूमिंग प्लांट होते हैं, ये एक परमानेंट प्लांट है, लेकिन जब विंटर के टाइम में बहुत ज़्यादा कोहरा पड़ने लगता है तब इनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो आपको घबराना नहीं है, ये थोड़ा सा डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है। जितने दिन बहुत ज़्यादा कोहरा पड़ेगा, धूप नहीं होगी, तो ये ग्रोथ करना बंद कर देंगे। बाकी जैसे ही धूप निकलेगी, निकलने लगेगी, तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करके ढेर सारी फ्लावरिंग करने लगेंगे। तो मैं आशा करता हूँ मैंने जो आपको डिटेल बताई, आपको प्रोसेस बताया, आपको समझ में आया होगा। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, take care and bye bye.